sonytv के famous reality show Indian Idol 11 काफ़ी समय से चर्चा में बना हुआ है। हाल ही में शो का फिनाले बेहद ही धूमधाम से मनाया गया। संगीत के इस महासंग्राम में सुरों के महारथियों के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिला। साथ ही सुरों को लेकर जबरदस्त जंग भी छिड़ी। इंडियन आइडल के इस सीजन में लंबा सफर तय करने वाले कलाकारों का सपोर्ट करने के लिए उनके पेरेंट्स भी आए हुए थे। सुरों को लेकर चल रही इस जंग में इस साल इंडियन आइडल का खिताब sunny hindustani के नाम रहा। बता दें कि sunny hindustani को Indian Idol 11 की ट्रॉफी के साथ 25 लाख रुपए का इनाम मिला। उसके बाद पहले और दूसरे रनर अप को 5-5 लाख रुपए दिए गए। पहले रनर अप रोहित राउत रहे, अकोना मुखर्जी दूसरी रनर अप रही, तीसरे और चौथे रनर अप अद्रिज घोष और रिदम कल्याण रहे। ग्रैंड फिनाले में कंटेस्टेंट ने पूरे जोश के साथ परफॉर्म किया। वहीं अगर बात की जाए इंडियन आइडल के टॉप 5 कंटेस्टेंट की, तो इसमें bhatinda के sunny hindustani, लातूर के रोहित राउत, अमृतसर के रिदम कल्याण, कोलकाता के अद्रिज घोष और अकोना मुखर्जी जगह बना पाने में कामयाब रहे। बंगाल की अकोना ने खास तौर पर दर्शकों का प्यार पाया और वो वाइल्ड कार्ड एंट्री के जरिए शो में दाखिल हुई थी। शो में काफ़ी समय से शो के विनर को लेकर चर्चा चल रही थी। सोशल मीडिया पर भी लोगों के बीच बहस छिड़ी हुई थी कि इंडियन आइडल का विनर कौन बनने वाला है। रोहित राउत और sunny hindustani के बीच टक्कर का मुकाबला देखने को मिल रहा था और ऑडियंस के बीच भी ये मुकाबला चल रहा था कि sunny hindustani ये खिताब अपने नाम करेंगे या रोहित राउत इंडियन आइडल के विनर बनेंगे। लेकिन रोहित राउत को पछाड़ते हुए sunny hindustani ने Indian Idol 11 का खिताब अपने नाम कर लिया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.